Capital smart city overseas central sector B में इस वक्त डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है as a third week of March 2024। इस वीडियो में Sector B के अपडेटेड डेवलपमेंट के हवाले से बताऊंगा, इसके साथ साथ किन साइज़ के प्लॉट्स हैं Sector B में उसके हवाले से बताऊंगा और इस सेक्टर के एक्सपेक्टेड पोजीशन के हवाले से बताऊंगा कि इसका एक्सपेक्टेड पोजीशन कब तक आ सकता है, keeping in mind the current status of development on site के राइट now जो साइट पे हो रहा है उसको देखते हुए कि इसमें कितना टाइम लगेगा जिन मेंबर्स के प्लॉट हैं उनको पोजीशन ऑफर होने में। अगर हम बात करें साइजेस ऑफ प्लॉट की, यहाँ पे दो साइजेस के प्लॉट्स मेनली हैं। नंबर वन, यहाँ पे पचास बाई नब्बे या पाँच सौ गज़ के प्लॉट या एक कनाल के प्लॉट अवेलेबल हैं। And number two, seventy five into one twenty, इसके साथ साथ हज़ार गज़ या दो कनाल का प्लॉट। अब यहाँ पे दो साइजेस के अलावा प्लॉट्स अवेलेबल नहीं हैं। बाकी जो मेन रिंग रोड बनता है उसके ऊपर आठ मरला और चार मरला कमर्शियल्स भी अवेलेबल हैं। अब इस सेक्टर की हम जनरल बात करें तो इसमें लैंड के लिटिगेशन के इश्यूज़ जो हैं वो हार्डली को फोर से फाइव परसेंट होंगे, इससे ज़्यादा इशू नहीं है। ये थोड़ा सा आपको जो ग्रीन पार्ट सामने नज़र आ रहा है, इसके राइट और लेफ्ट ब्राउन हुआ हुआ है, ये पार्ट लिटिगेटेड नहीं है, इसकी कटिंग होना बाकी है क्योंकि इसके राइट लेफ्ट चारों साइड पर ज़मीन है, बीच में हार्डली को दस फुट की छोटी सी पहाड़ी है जो बाकी है, ये लैंड क्लियर हो जाएगी। लेकिन हाँ, इस जगह जो प्लॉट्स होंगे वो डेफिनेटली बहुत ही अच्छी लैंड वैल्यू के साथ प्लॉट होंगे क्योंकि आपको वहाँ पर पाइलिंग का कोई एक्सपेंस नहीं आएगा। ये इन जनरल वैसे डिस्कशन के तौर पर बात कर दी मैंने। लेकिन बात की जाएगा लेट से जी बाकी लिटिगेशन के हवाले से, तो इस सेक्टर में लिटिगेशन ना होने के बराबर है, तो उस लिहाज से पूरा सेक्टर क्लियर है। अब दो साइजेस ऑफ प्लॉट यहाँ पे कौन से हैं जो मैंने जिक्र किया है, कनाल और दो कनाल के प्लॉट्स हैं। याद रहे कि ओवरसीज़ सेंट्रल में दो कनाल के प्लॉट्स बहुत ही लिमिटेड प्लॉट्स हैं और वो जो दो कनाल के प्लॉट्स हैं उसको Sector B के अंदर ही अकोमोडेट किया गया। और Sector B की अच्छी बात यह है कि इसकी चारों साइड से, यानी अगर आप लेफ्ट साइड से कम्यूट करते हैं तो आपको रिंग रोड मिलता है जो डायरेक्टली जाके इंटरचेंज से कनेक्ट करता है, वो आगे उसकी फुटेज में ऐड भी कर दूंगा। उसके साथ अगर राइट साइड पर देखें तो लीनियर पार्क आपको कनेक्ट करता है जाकर डायरेक्टली इंटरचेंज से, दोबारा आपको दो साइड से एक्सेस मिल गई। बैक साइड से एक वाटर बॉडी है जो Sector A और Sector B को डिवाइड करती है, तो उस तरफ से व्यू अच्छा अच्छा बनता है। अगर हम बात करें नॉर्थ वेस्ट साइड से तो उस तरफ से आपको खैरी मुरत पहाड़ों का व्यू मिलता है जो कि बड़ा ज़ाहिर सी बात है फैसिनेटिंग व्यू है, कीपिंग इन माइंड कि आपकी जो प्लॉट के रेट्स हैं या वैल्यू हैं अंडर टेन मिलियन का प्लॉट है आपका, तो उस वैल्यू के साथ आपको यहाँ पे बहुत ही अच्छी लोकेशन मिलती है। अगर हम सिर्फ प्राइस के मद्देनज़र रखें, बैकग्राउंड में आपको व्यू भी नज़र आ रहा है, तो अगर लेट से कोई भी प्रॉपर्टी यहाँ पे कंस्ट्रक्ट होती है उसकी थर्टी सिक्स फीट बिल्डिंग की हाइट परमिसिबल है, उसके मुताबिक आपको थ्री सिक्सटी डिग्री में व्यू बहुत ही अच्छा बनता है। उसके साथ साथ चार सौ फुट रोड से भी एक्सेस है, रिंग रोड से भी एक्सेस है और लीनियर पार्क के साथ भी एक्सेस है। लीनियर पार्क की सबसे अच्छी बात कि Sector B एक ऐसी जगह पर वाक़ है कि जिससे अगले सेक्टर में girls college and girls school और पिछले सेक्टर में यानी कि Sector A में आपको बॉयज़ कॉलेज और बॉयज़ स्कूल और Sector D में और Sector E के दरमियान में गर्ल्स कॉलेज और गर्ल्स स्कूल भी मिल जाता है। जो रिंग रोड की मैं बात कर रहा था जिसके ऊपर आठ मरला और चार मरला कमर्शियल प्लॉट्स हैं, उस रिंग रोड की लोकेशन ये बनती है। और इस रिंग रोड की लोकेशन की इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये इस जो कैपिटल स्मार्ट की साइट है उस पर बनने वाला ये सिक्स्थ ब्रिज है जो आपको नज़र आ रहा है। इससे पहले एक ब्रिज आपको कनेक्ट करता है ओवरसीज़ प्राइम वन गेट से लेके आपको प्राइम वन Sector A और Sector B से साथ जो गेट है उससे कनेक्ट करता है जाके Sector C Overseas East को। उसके अलावा आपका Sector F के साथ एक ब्रिज है, फिर Sector G के साथ एक ब्रिज है, जी और एच के साथ जो आगे कनेक्टिविटी ब्रिज है एग्जीक्यूटिव ब्लॉक के साथ। उसके अलावा डिफरेंट साइट्स पर डिफरेंट लोकेशन है, जैसे Sector A में भी एक ब्रिज बन रहा है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर के लिहाज से capital smart city का कोई मुकाबला नहीं है। आप किसी भी हाउसिंग प्रोजेक्ट को उठा के देख लें, उनकी पिछली छः साल की परफॉर्मेंस निकाल के देख लें, जितने पाँच से छः सालों में रावलपिंडी इस्लामाबाद में कंबाइंड प्रोजेक्ट में डेवलपमेंट हुई है, एरिया वाइज रकबे वाइज, उस तरह capital smart city में अकेले डेवलपमेंट हुई है अराउंड सिक्सटी थाउजेंड कनाल, जो कि बहुत बड़ा नंबर बनता है, अराउंड पैंसठ सौ एकड़ बनता है नंबर। capital smart city की इतनी डेवलपमेंट, और आपको इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स हर जगह नज़र आते हैं। ईस्ट में आपको स्कूल भी बनते नज़र आ रहे हैं, फिर उसके अलावा प्राइम वन में गर्ल्स कॉलेज और बॉयज़ कॉलेज भी है। हर चीज़ है यहाँ पे कि एक इंडिपेंडेंट सोसाइटी के लिए जो चाहिए होता है। सबसे अच्छी बात, आपने प्रीवियस वीडियो देख चुके चुके होंगे कि capital smart city का जो एग्जिट पास पे इंटरचेंज है वो एरिया भी कारपेट कर दिया गया और वहाँ पे भी जो टॉल बूथ हैं वो भी इंस्टॉल कर दिए गए हैं। और आने वाले दिनों में एग्जिट पास भी जब खुल जाएगा तो capital smart city का इंटरचेंज ऑपरेशनल हो जाएगा। बाकी इंटरचेंज की जो लैंडस्केपिंग है, अंडर पासिस बनना और बाकी जो उसकी जितनी उसकी ब्यूटिफिकेशन है वो काम साइड वाइज चलता रहेगा। लेकिन मेंबर्स के लिए जो प्रॉपर इंटरचेंज का मतलब होता है कि आप मोटरवे से उतर के सोसाइटी के अंदर जा सकें। आपको किसी इंटरचेंज का स्पेसिफिकली, जैसे आज की डेट में हम साइट पे जाते हैं तो हमें चक्री इंटरचेंज का इस्तेमाल करना पड़ता है, चक्री इंटरचेंज पे जाके वापस आना पड़ता है, तो ये वाली हसल आपकी ख़त्म हो जाएगी। तो capital smart city national university of science and technology से मैक्सिमम पंद्रह मिनट के डिस्टेंस पर आ जाएगी। तो ये बहुत ही पॉजिटिव बात है। ज़ाहिर सी बात है कि अगर आपने इन्वेस्टमेंट कर रखी है तो आपको इसको आने वाले दिनों में बड़े फ्रूटफुल रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। तो ओवरऑल Sector B की डेवलपमेंट वापस आते हैं। Sector B के अंदर तमाम का तमाम एरिया जो है वो इस वक्त किसी भी एरिया में पोजेशन अवेलेबल नहीं है, लेकिन हाँ जो अच्छी बात है किसी भी एरिया में लिटिगेशन भी नहीं है। लिटिगेशन से मुराद है कि कोई ऐसा एरिया नहीं नज़र आता आपको जो सोसाइटी के पास प्रिक्योर ना हो। कुछ एरिया ऐसा ज़रूर है कि जहाँ पे स्ट्रीट्स के जो प्रॉपर लेआउट प्लान है उसके मुताबिक स्ट्रीट्स निकाल दी गई हैं, और कुछ एरिया ऐसा है जहाँ पे भी कटिंग काम हो रहा है। जैसे स्पेसिफिकली ये आपको स्ट्रीट नज़र आ रही है, ये लैंड लैंड नज़र आ रही है, इस एरिया पे भी आपको डेवलपमेंट बड़ी अच्छी होती नज़र आ रही है। जहाँ तक बात है लीनियर पार्क रोड की, तो लीनियर पार्क जो रोड है उसकी दोनों साइड्स, यानी कि इसके राइट साइड और लेफ्ट साइड, सेंटर में लीनियर पार्क है, दोनों साइड की जो रोड है वो कारपेट हो चुकी है। तो ये एक पॉजिटिव बात है Sector B के लिए कि आपकी एक्सेस का आज की डेट में कोई इशू नहीं है। 400 फुट रोड की बात करें तो वो भी 400 फुट रोड जो है Sector C के सामने पहुंच चुका है और वहां से आप एक्सेस लेके यहाँ भी आ सकते हैं। तो दोनों लिहाज से Sector B को आज की डेट में देखें तो इंटरचेंज से एक्सेस के लिए भी रास्ता है। आज की डेट में देखें सिर्फ यहाँ पे पोजीशन अवेलेबल नहीं है और पोजीशन आपके सामने है कि कितना लाइटर से आपको स्ट्रीट का लेआउट प्लान नज़र आ रहा होगा, एटलीस्ट समझ आ जाता है ये ना गलियाँ हैं। बाकी रोड की जो लीनियर पार्क रोड है उसकी कारपेटिंग देख लें दोनों साइड से, और सेंटर में जो लीनियर पार्क वाली ज़मीन है उसकी भी देख लें कटिंग हो चुकी है। अभी वहाँ पे आने वाले दिनों में जो ग्रीनरी और बाकी जो चीज़ें इंस्टॉल होंगी तो उससे Sector B मज़ीद जो है उसकी लैंडस्केपिंग में बेहतरी आएगी। तो इन जनरल ये आज की डेट की डेवलपमेंट का स्टेटस है as of third week of March 2024। इस वक्त हम स्क्रीन पे capital smart city का मास्टर प्लान देखते हैं। मास्टर प्लान जो आज की वीडियो स्पेसिफिकली वो इस सेक्टर के हवाले से है और इंटरचेंज का डिस्टेंस यहाँ पे बनता है जो कि चार किलोमीटर दूर है। अगर हम बात करें स्पेसिफिकली सेक्टर के हवाले से, जैसे मैंने पहले एक्सप्लेन किया कि इस सेक्टर में सिर्फ दो तरह के प्लॉट्स मौजूद हैं। नंबर वन इसमें कनाल के प्लॉट्स हैं एंड नंबर टू यहाँ पे दो कनाल के प्लॉट्स हैं। अब चारों साइड्स को मैं एक्सप्लेन करता हूँ आपको मैप पे, और उसके साथ साथ आपको मैं ओवरऑल सेक्टर की जो लोकेशन है और फ्यूचर पॉइंट ऑफ व्यू से ये कितना इंपॉर्टेंट सेक्टर होगा उसके हवाले से भी आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। आप जी first of all master plan को मैं हटा देता हूँ, सिर्फ मैं ओवरसीज़ सेंट्रल का जो मैप है वो एक्सप्लेन कर देता हूँ। ओवरसीज़ सेंट्रल के अगर मैप पे आप देखते हैं तो इसमें Sector B में ये Sector B बनता है। इसमें ये शुरू में जो प्लॉट बनते हैं आपके स्ट्रीट नंबर वन पे, ये सारे दो कनाल के प्लॉट्स हैं, इस तरफ भी और इस तरफ भी, बाकी सारे इसमें एक कनाल के प्लॉट्स हैं। अगर हम बात करें इसकी चार साइड्स की, तो चार साइड्स की नॉर्थ साइड पे इसके Sector E बनता D बनता है, उसके अलावा ईस्ट साइड पे इसके सेक्टर लीनियर पार्क रोड बनता है। अगर हम बात करें वेस्ट साइड पे तो वेस्ट साइड पे इसके हेल्थ केयर डिस्ट्रिक्ट बनता है, और साउथ साइड पे बात करें तो इसकी एक वाटर बॉडी है और उस वाटर बॉडी के साथ ही बिल्कुल आपके Sector B के एक कनाल के प्लॉट हैं स्ट्रीट नंबर वन पे। इन जनरल अगर डेवलपमेंट स्टेटस की बात करें तो मैंने जैसे पहले बात की कि इस सेक्टर में कोई भी एरिया ऐसा नहीं है जो आपके पास लिटिगेशन में हो, सारा का सारा सेक्टर जो है वो लिटिगेशन से बिल्कुल क्लियर है। अभी मैं आपको ये गूगल अर्थ पे ये सिर्फ आपने मैप की फ़ोटो देखी है, अब मैं मैप को थोड़ा सा डिसअपेयर कर देता हूँ ताकि आपको सिर्फ एक्चुअल ग्राउंड रियलिटी का पता चल सके। तो इसमें सिर्फ ये वाले जो चंद प्लॉट बनते हैं, आखिरी जो मैंने बात की थी फोर से फाइव परसेंट एरिया की, वो बनते हैं आपके स्ट्रीट नंबर, स्पेसिफिकली अगर बात करूँ स्ट्रीट नंबर सिक्स और उसके अलावा जो मेन रोड जिसकी विड्थ है वन हंड्रेड फीट, जो मेन रोड आई थिंक उस रोड का नाम नहीं लिखा हुआ कोई, लेकिन मेन रोड वन हंड्रेड सिक्सटी फीट है जिसमें लीनियर पार्क भी है और साथ भी रोड भी है। इस एरिया में जो ये वाले चंद प्लॉट्स बनते हैं ये लिटिगेटेड हैं। ये आपको गूगल अर्थ पे आइडिया हो रहा होगा कि ये वाला जो पार्ट बनता है ये लिटिगेशन में बनता है। बाकी मेन रोड के कमर्शियल और मेन की बैक के कमर्शियल भी यहाँ पे लिटिगेशन में है। बाकी इन जनरल बात की जाए तो जितनी की जितना एरिया बनता है वो सारे का सारा लैंड वाइज बिल्कुल क्लियर बनता है, उसमें सच कहीं भी लिटिगेशन मौजूद नहीं है। साइज़ की मैंने पहले बात कर चुका हूँ, यहाँ पे कनाल दो कनाल के अलावा किसी और साइज़ के प्लॉट मौजूद नहीं है। और चारों साइड्स भी आप देख सकते हैं कि ग्रीनरी से मतलब चारों तरफ से घिरी हुई हैं, इनमें हर तरफ भी आपके यानी कि ऊपर नॉर्थ साइड पे, ईस्ट साइड पे, साउथ साइड पे, वेस्ट साइड पे। इसका बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से है क्योंकि सामने हेल्थ केयर डिस्ट्रिक्ट आता है, तो हेल्थ केयर डिस्ट्रिक्ट का बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा Sector B के अंदर जिन मेंबर्स के कमर्शियल प्लॉट्स होंगे, क्योंकि वो यूनिवर्सिटी के सामने भी आते हैं, उसके अलावा स्टूडेंट हॉस्टल भी आता है और हेल्थ केयर डिस्ट्रिक्ट भी आता है, तो वहाँ पर आपको फुटफॉल काफ़ी ज़्यादा मिलेगा कमर्शियल प्लॉट्स के ऊपर। So this was it from today. अगर आपको capital smart city या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग वाले से कुछ मालूमात चाहिए हो, दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।